नमस्कार, इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूँ विकास सिंह। प्रदेश की उन्यासी फीसदी आबादी गाँव में ही रहती है और गाँव से जुड़े विकास कार्यों के सिलसिले में आज हमारे साथ हैं खास मेहमान, हमारे साथ हैं प्रदेश सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह। आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज हम बात करेंगे ग्रामीण से जुड़ी हुई, ग्राम विकास से जुड़ी हुई और तमाम उन योजनाओं की जिससे हमारे गाँव का डेवलपमेंट होता है, उनकी क्या स्थिति है, और सीधे संवाद होगा हमारा डॉक्टर महेंद्र सिंह के साथ। डॉक्टर महेंद्र सिंह जी, हम सबसे पहला सवाल आपसे ये करना चाहेंगे कि पिछले एक साल में क्या कुछ परिवर्तन हुआ है, आपने जब से ये विभाग संभाला है क्या कुछ नजर आया है?
मोदी जी का सपना है कि ग्रामोदय से ही भारत उदय हो सकता है, और जैसा कि मोदी जी ने झारखंड से नारा दिया कि ग्रामोदय से भारत उदय हो सकता है, दूसरा उन्होंने कहा कि जब स्मार्ट विलेज बनेगा तभी न्यू इंडिया की कल्पना को हम साकार कर सकते हैं। तो मोदी जी का और योगी जी का जो सपना है उसको साकार करने के लिए मैं सौभाग्यशाली हूं कि उन्होंने मुझको उत्तर प्रदेश में अवसर दिया है। और मैं समझता हूं कि प्राथमिकता के आधार पर भारत सरकार की जो स्कीमें हैं और उत्तर प्रदेश सरकार की जो प्राथमिकताएं हैं और स्कीम है गांव के गरीब लोगों के लिए, अगर उसको अक्षरशः लागू किया जाए तो बहुत कुछ परिवर्तन आ सकता है। और इसी दृष्टि से उत्तर प्रदेश सरकार ने और ग्राम विकास विभाग ने माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के मार्गदर्शन में एक अभूतपूर्व कार्य करने का काम किया है, जिसके कारण से आज कई स्कीमों में हम भारत सरकार के रेटिंग में नंबर वन पर हैं। और सबसे महत्वाकांक्षी योजना जो प्रधानमंत्री जी की है कि प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री का है सपना हर गरीब का हो घर अपना, उसके तहत माननीय प्रधानमंत्री जी का कहना है कि 2022 तक हम सभी उन लोगों को जिनके पास आवास नहीं है, जिनका घर नहीं है, जिनके सर पर छत नहीं है, उनको सबको छत मिले, इसके लिए व्यवस्था करने की बात उन्होंने कही है। और उसी के तहत उत्तर प्रदेश सरकार ने पूरे भारत के अंदर सबसे ज्यादा आवास बना करके आठ महीने के अंदर वो आवास बना करके हम लोगों ने दिया। उस पर भारत सरकार ने भी पूछा कि आपने इस स्कीम को कैसे लागू किया, इतनी बड़ी उपलब्धि कैसे हासिल की, हमारे अधिकारियों को बुला करके सम्मानित भी किया गया। और वहां से जब रेटिंग जारी की गई तो उसमें नंबर एक पर उत्तर प्रदेश है, नंबर दो पर छत्तीसगढ़ है और नंबर तीन पर मध्य प्रदेश है। और जो हमारा नंबर एक पर उत्तर प्रदेश है वो पचासी परसेंट पे हम नंबर एक पर हैं, और जो छत्तीसगढ़ है वो सैंतालीस परसेंट पर है और मध्य प्रदेश जो है पैंतालीस परसेंट पर है।
जी जी।
नंबर दो और नंबर एक में अंतर बहुत बड़ा है। हम पचासी परसेंट को लेकर के नंबर एक पर हैं और जब मैं मंत्री बना था तो निचले सबसे नीचे वाले पायदान पर उत्तर प्रदेश था।
जी। जी जी जी, इसी का मैं ज़िक्र करना चाहूँगा कि इससे पिछली सरकार जो थी उसमें प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर कोई बहुत अच्छा काम नहीं हुआ है और इस आपकी सरकार आने के बाद इस प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर एक बड़ा लक्ष्य रखा गया है और जिसका आप दावा कर रहे हैं कि उसे पूरा भी कर रहे हैं। तो इसमें जो पिछली आवास योजनाएँ थी ये हम जानना चाहेंगे, जैसे लोहिया आवास योजना, इंदिरा आवास योजना, इन सब चीज़ों का विलय कर दिया गया है। इसमें अब लाभार्थियों का चयन किस तरीके से किया जाता है?
सबसे बड़ी बात यह है कि लोहिया आवास योजना उन्होंने पाँच सालों के लिए लागू किया था। उनके कार्यकाल समाप्त होते ही स्वतः उन्होंने अपने ही नोटिफिकेशन में कहा था कि ये इतनी तारीख तक इकतीस मई 2017 तक ये योजना समाप्त हो जाएगी। इकतीस मई 2017 को स्वतः योजना समाप्त हो गई, लेकिन बड़ी बात यह थी कि लोहिया में जो उन्होंने सेलेक्ट किया था उसको बना नहीं पाए, उसको भी बनाने का काम मैंने ही पूरा किया। उन्होंने छोड़ करके चले गए, एक किस्त दो किस्त देने के बाद वो आवासों को पूरा नहीं कर पाए थे, उनको भी मैंने पूरा किया। जहां तक इंदिरा आवास की बात है, इंदिरा आवास 20 अक्टूबर 2016 को ही ये स्कीम समाप्त हो गई थी। उसी के नाम पर प्रधानमंत्री आवास योजना आई भारत के अंदर।
जी।
और ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना आई है वो 2016 और 17 जब यहाँ पर दूसरे पार्टी की सरकार थी, सपा सरकार थी, तो उस सरकार को पांच लाख इकहत्तर हजार आवास बनाने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत लक्ष्य दिया गया। लेकिन पांच लाख इकहत्तर हजार आवास में से भी एक भी आवास सरकार नहीं बना पाई। पूरे के पूरे लक्ष्य ऐसे पड़े रहे साल भर। जब 2017 में हमारी सरकार बनी, सरकार बनने के बाद जब हम लोगों ने देखा तो पता चला कि भारत में सबसे पीछे नीचे वाले पायदान पर उत्तर प्रदेश का नाम लिखा हुआ है, क्योंकि काम ही हम लोग शुरू नहीं कर पाए थे।
उत्तर प्रदेश सरकार। जी।
उसके बाद दूसरे साल का भी हमको लक्ष्य प्राप्त हुआ और दोनों साल के लक्ष्यों को मिलाकर के कुल नौ लाख इकहत्तर हजार आवास बनाने के लक्ष्य हमको प्राप्त हुए। इनमें जहां तक चयन की बात है, ये चयन 2011 और 12 के सर्वे के अनुसार होते हैं, जो भारत सरकार ने सर्वे कराया था, 12 और 13 का सर्वे।
जी।
वो सर्वे सिख सूची बनी है, उसमें जिनके पास घर नहीं है, छप्पर और झोपड़ी में रहते हैं, जिनके पास दोपहिया वाहन नहीं है, चार पहिया वाहन नहीं है, खेती के लिए जमीन नहीं है, बीपीएल कार्ड धारक हैं, घुमंतु जातियां हैं, किसी के पास रहने के लिए कोई स्थान नहीं है, ऐसे कुछ पैरामीटर्स तय किए गए जिनके आधार पर
जिन मतलब एक बीपीएल ही कार्ड होना यही एक नहीं है, बाकी भी चीजें अगर हैं वो पात्रता रखता है वो आवास पाने की।
नहीं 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 ऐसा नहीं, यस बिल्कुल हंड्रेड परसेंट केवल बीपीएल ही उसका आधार नहीं है, और भी बहुत सारे आधार हैं।
जी।
भौतिक सत्यापन हुआ और सत्यापन करा करके इसकी सूची भारत सरकार ने बनाई और भारत सरकार ने उस सूची को बनाने के बाद उसी सूची के अनुरूप उन्होंने लक्ष्य निर्धारित किया स्टेट वाइज।
इस इस योजना में पारदर्शिता कैसे बनी रहेगी, क्योंकि पिछले योजनाओं में देखा गया है सबसे ज्यादा अनियमितता आती है आवास योजनाओं में।
बहुत बड़ी बात आपने कही, पारदर्शिता कैसे बनी रहेगी। मैंने पारदर्शिता बनाने के लिए बहुत सारे काम किए। सबसे पहले तो हम आपको बताना चाहते हैं कि इस लक्ष्य को हमने प्राप्त कैसे किया। भारत सरकार ने गाइडलाइंस में कहा कि 40 40 40 की तीन किस्तें होगी। एक आवास के लिए उन्होंने सामान्य लोगों के आवास को एक लाख तीस हजार रुपए देते हैं और जो नक्सल, नक्सली क्षेत्र में आवास हैं आदिवासियों के लिए उनको एक लाख तीस हजार रुपए निर्धारित किया गया। उसके लिए निर्धारित किया चालीस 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 की तीन किस्तें हम देंगे। मैं मंत्री बनते ही सबसे पहले भ्रष्टाचार कैसे समाप्त हो, अनियमितता कैसे समाप्त हो, इसके लिए मैंने भारत सरकार को लिखा कि मैं तीन किस्तों में नहीं दो किस्तों में मकान बनाना चाहता हूं। सरकार ने कहा नहीं, दो किस्त नहीं हो सकती, तीन ही किस्त हो सकती है। मैंने तीन किस्त में परिवर्तन किया। भारत में पहला राज्य उत्तर प्रदेश बना जो चालीस सत्तर दस तीन किस्तें हमने उसकी बनाई, चालीस सत्तर दस। उसके पीछे बहुत बड़ा कारण था कि उसमें सरकार ने मानक तय किया है कि जैसे आपका मकान यहाँ बनना तो आपको खड़े होकर के फोटो खिंचाना पड़ेगा। फोटो को हम अपलोड करेंगे भारत सरकार के वेबसाइट पे। उसके बाद पहली किस्त जब आ जाएगी, आपका खाता खुलेगा, खाता जनरेट करके हम जब पहली किस्त आ जाएगी, लाभार्थी के खाते में पैसा सीधे जाएगा और लाभार्थी स्वतः अपना मकान बनाएगा। उसकी मॉनिटरिंग ग्राम विकास विभाग करेगा। उसमें जब पहला आप नींव भर देंगे तो नींव भरने के बाद दूसरी किस्त के लिए आपको फोटो भेजनी पड़ेगी कि हमारी नींव भर गई है, तब आपको दूसरी किस्त मिलेगी। दूसरी किस्त अगर 40 की मिलती थी तो दीवार बनने के बाद फिर तीसरी किस्त के लिए छत डालना है तो फिर फोटो भेजना पड़ता था। हमने संशोधन क्या किया कि नींव भरने के बाद हम उसको दूसरी किस्त इतनी बड़ी देंगे कि उसकी छत पड़ जाए, छत के लिए इंतजार न करना पड़े। क्योंकि गांव का गरीब आदमी जब नींव पड़ जाती है और फोटो जाती है तो लोग, गांव के लोग कहते हैं आप कुछ ना कुछ दोगे तभी दूसरी किस्त आएगी।
जी बिल्कुल, उसी की उसी का जिक्र कर रहा था मैं।
हंड्रेड परसेंट
और उसमें किस तरीके का फीडबैक आ रहा है? अब योजना चूंकि एक साल पूरे हो चुके हैं आपकी गवर्नमेंट के, तो उसमें शिकायतें भी आ रही हैं कुछ ऐसी?
मैंने हंड्रेड परसेंट शिकायतें आ रही हैं और शिकायतों को दूर करने के लिए हमने हर गांव में वॉल राइटिंग कराया, सभी जगहों पे होर्डिंग लगाई, पंपलेट बनवाए और माइक पे जीप, जीप पे माइक लगा करके जैसे पहले वसूली के लिए जीप जाती थी ऐसे सभी गांव में घुमाया और सबसे कहा ये पैसा आपको प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं, ये प्रधानमंत्री आपको आवास दे रहे हैं, प्रधान नहीं दे रहा है, इसलिए आपको किसी को पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। आपका नाम अगर लिस्ट में है तो हंड्रेड परसेंट आपको पैसा मिलेगा और आपका मकान पूरा होगा, इसलिए पैसा देने की आवश्यकता नहीं है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हमारे दर्शक देख रहे होंगे तो वो भी इस बात को ध्यान से सुन लें कि स्वयं मंत्री जी ये बात कह रहे हैं कि कहीं कोई भ्रष्टाचार की गुंजाइश नहीं है, अगर कोई दिक्कत हो तो आप सीधे शिकायत करें।
किसी नहीं नहीं, इसके साथ और भी किया, बीडीओ का नंबर, सीडीओ का नंबर, अपनी मिनिस्ट्री का नंबर और अपनी वेबसाइट जनरेट किया, उसको सबको हमने वॉल राइटिंग में लिखाया। अगर कोई आपसे पैसा मांगता है तो पहली बार सरकार ने व्यवस्था किया है कि हम उसके ऊपर एफआईआर करेंगे, उसको जेल भेजेंगे और अंतिम किस्त में वो अपनी रंगाई पोताई को पूरा करता है।
बिल्कुल, गरीब के को छत मिल जाए ये सबसे बड़ी बात होती है एक आम आदमी के जीवन में, सबसे महत्वपूर्ण घर होता है। एक और सवाल का हम जिक्र करेंगे आपसे। इससे पहले आपने एक घोषणा की थी कि विकास कार्यों में जो सांसद हैं, विधायक हैं, उनकी विकास निधि का कैग से ऑडिट कराएंगे, पारदर्शिता बनी रहे।
नहीं, बिल्कुल हमने किया और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के अनुसार हमने उसमें बहुत सारा परिवर्तन किया है। परिवर्तन के आधार पर मेरा अभी प्रधानमंत्री आवास में बहुत सारी चीज़ें छूट गई हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो छूट गई हैं, मैं उसकी भी आपसे ज़रूर चाहूँगा कि उस पर बात हो, जिससे कि जनता भी उसको जाने और समझे।
जी। जी जी जी। जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल जाने।
लेकिन आप विधायक निधि पे आ गए, इसलिए मैं विधायक निधि की बात करता हूँ। अब तक विधायक निधि में क्या होता था कि किसी भी शिक्षण संस्था को आप जितना पैसा चाहते थे उतना देते थे। हमने लिमिट कर दिया। हमने कहा कि अब कोई भी किसी भी कार्य के लिए 25 लाख से ज़्यादा रुपए आप कहीं नहीं दे सकते, नंबर वन। नंबर टू, इलाज के लिए पैसा अलग निर्धारित किया गया, आपदा कोई आ गई तो उसका पैसा अलग निर्धारित किया गया। और हमने कहा कि अब सीएजी द्वारा बाकायदे इन सब चीज़ों का, कामों का भी आपकी ऑडिटिंग होगी, अब कोई बचेगा नहीं। आप कोई भी काम करते हैं, कुछ भी करते हैं तो कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, उसकी पारदर्शिता मेंटेन होनी चाहिए। जनता का धन जनता के लिए उपयोग हो, इसकी व्यवस्थित हम लोगों ने गाइडलाइंस जारी किया है।
जी।
और उस गाइडलाइंस के अनुरूप एक बार में कितना पैसा दे सकते हैं, किसको पैसा दे सकते हैं, कहाँ कहाँ आप खर्च कर सकते हैं, बाकायदे एक पारदर्शी गाइडलाइंस जारी करके हम लोगों ने विधायक निधि में पारदर्शिता लाने की कोशिश किया है और जिसके कारण से अब हमारी विधायक निधि समुचित ढंग से खर्च हो पा रही है।
जी जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात आपने बताई है। इससे भ्रष्टाचार की जो गुंजाइश होती थी वो ना के बराबर रह जाएगी।
हाँ, बहुत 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 उस पर।
और फिर से हम उसी सवाल पे लौटते हैं जिसका आपने जिक्र किया था, जो बातें अधूरी रह गई थी प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर।
देखिए, प्रधानमंत्री आवास में प्रधानमंत्री जी ने जो आवास की व्यवस्था की है वो बहुत अद्भुत है। सबसे पहले तो हम उसको घर दे रहे हैं। घर के साथ एक लाख बीस हजार के अलावा शौचालय बनाने के लिए बारह हजार रुपए अलग से दे रहे हैं। इसके साथ साथ जो गरीब आदमी बैठ करके अपना घर बनाएगा वो मजदूरी नहीं कर पाएगा, उसकी रोटी कैसे चलेगी, उसका पेट कैसे भरेगा। इसके लिए प्रधानमंत्री जी ने मनरेगा के तहत नब्बे दिन की मजदूरी पंद्रह हजार सात सौ रुपए उसके लिए अलग से व्यवस्था किया कि वो आदमी खुद वहां खड़े होकर मकान बना रहा है, इसलिए पंद्रह हजार सात सौ रुपए उसको अलग से देंगे। तीसरी व्यवस्था किया कि जितने ऐसे गरीब लोग हैं उनके घरों में बिजली का कनेक्शन मुफ्त में देंगे। चौथी व्यवस्था किया कि जो भी ऐसे गरीब लोग हैं उनको हम फ्री में गैस का कनेक्शन देंगे। यानी एक घर को पूरा कंप्लीट करेंगे, घर भी बनाएंगे, आपका शौचालय भी बनाएंगे, आपको गैस का कनेक्शन भी देंगे, आपको बिजली का कनेक्शन भी देंगे और इसके साथ साथ आपको
सीधे सीधे सभी योजनाओं से जोड़ेंगे उस व्यक्ति को। और इसमें एक और चीज है कि नहीं है कि बच्चों को अगर वो लोग स्कूल भेजते हैं वो भी मस्ट करने की जरूरत है।
हंड्रेड परसेंट नहीं नहीं उसको भी मस्ट किया, वो तो अभी अलग हम योजना में आ रहे हैं।
जी।
अभी आपको बता रहा हूं कि जैसे उसका घर कंप्लीट होगा तो घर केवल दीवार और छत नहीं होगी, घर के अंदर गैस का चूल्हा होगा, घर के अंदर बल्ब लगी होगी, उसके जीवन में प्रकाश कैसे आए, वो भी अच्छे से कैसे सोच सके विकास के बारे में, उसकी समुचित व्यवस्था करके हम घर दे रहे हैं। शौचालय भी होगा, उसमें घर के अंदर किचन भी होगा, 25 स्क्वायर मीटर में उसका घर बनेगा। एक सुंदर सा घर बना के जैसा एक सामान्य रूप से सामान्य लोग, बड़े लोग रहते हैं, वैसे उसके घर में सभी सुविधाओं से युक्त हम घर बना के, प्रधानमंत्री आवास यानी केवल चार दीवार और उसके ऊपर छत नहीं है, संपूर्ण पूर्ण आवास है, आनंद पूरे सुधार है।
एक जीवन स्तर में पूरे सुधार, उसके रहन सहन में सुधार।
उसका जीवन स्तर प्रधानमंत्री आवास मिलते ही उसका जीवन स्तर उठ जाता है। वो भी सीना चौड़ा करके गर्व के साथ एक गरीब आदमी स्वाभिमान के साथ जिंदगी जी सकता है, ऐसा मकान बना के दिया। और सबसे बड़ी बात रही कि आठ लाख पचासी हजार मकान जो बनाए, भारत सरकार ने कहा बारह महीने में मकान बनाना है, उत्तर प्रदेश सरकार ने संशोधन किया, हमने उसमें संशोधन करके आठ महीने में मकान बनाने के लिए जीओ जारी किया और मैं पूरे मकान आठ महीने के अंदर बना करके दिए। ये बड़ी उपलब्धि हमारी रही कि आठ लाख पचासी हजार मकान हम लोगों ने आठ महीने में पूरे करके सबके सर्टिफिकेट वहां के विधायक और सांसद के द्वारा उनको दिया, प्रधानमंत्री जी ने भी दिया और फिर सबको चाबी दिया। आपने देखा होगा टेलीविजन पे कि सबको चाबी दिया और सबके घरों पे रंगाई पोताई करा करके उस पर बाकायदे बोर्ड लगा करके उनको प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत वो सब लोग अपने अपने आवासों में चले गए। अब उनके शौचालय भी कंप्लीट हो रहे हैं, उनको पैसा भी मिल रहा है, गैस के कनेक्शन के लिए हम लोगों ने फीड करा दिया है और इस तरीके से एक संपूर्ण आवास उनको दिया। बहुत बड़ी बात एक और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री आवास के साथ साथ बाढ़ आती है, घर बह जाता है गरीब आदमी का, बिजली गिरती है, घर टूट जाता है, तूफान आता है, घर समाप्त हो जाता है।
जी। जैसा कि अभी पिछले दिनों हुआ भी प्रदेश में कई जगहों पे ऐसे बड़े वाक्य हुए।
यस, बहुत हुआ, लेकिन कोई योजना आज तक किसी सरकार ने लागू नहीं किया।
जी।
पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने मुख्यमंत्री आवास योजना लागू की और बजट में प्रावधान किया उन्होंने 200 करोड़ रुपए का कि घर जैसे बह जाएगा, घर टूट जाएगा, घर में आग लग जाएगी, कोई दिक्कत हो जाएगी, तो हम उस आदमी को तत्काल घर उपलब्ध कराएंगे।
जी। जी।
उसके लिए बजट में प्रावधान किया है। अब उत्तर प्रदेश में किसी को प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी, उसके अगर घर में आप प्राकृतिक आपदा में अगर बड़ा नुकसान होता है तो 100 परसेंट हम उसको आवास देने का काम करेंगे।
प्राकृतिक आपदा में अगर कोई बड़ा नुकसान हो गया।
इसके साथ साथ एक बहुत, आप भी बचपन से देखे होंगे, हम लोगों ने भी देखा, बहेलिया है, बंटाकिया है, मुसहर है, जिनके पास न जमीन है न घर है।
जी।
हम उनको आवास देते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, जिनके पास जमीन हो, जिनका अपना घर ना हो, बाकी चीज हो। लेकिन ऐसे लोगों को हम कहाँ ले जाएंगे जिनके पास कुछ नहीं।
कहाँ ले जाएं जिनके पास कुछ है नहीं।
उसके लिए मुख्यमंत्री आवास में हमने प्रावधान किया, ग्राम समाज की जमीन होगी, बंटाकिया है, बहेलिया हैं, घुमंतु जातियां हैं, विभिन्न जगहों पे आप देखते होंगे टेंट लगा के सड़क के किनारे, रोड के किनारे लोग रहते हैं, कोई उनका पुरसा हाल नहीं।
हाँ। हम्म। जी जी।
उनको सबको भी हम लोगों ने पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार 26 जनवरी 24 जनवरी 1950 से लेकर के आज तक इसका प्राविधान किया कि इनको भी हम आवास देंगे मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत। मुसहर को, बंटाकिया को, आपदा, प्राकृतिक आपदा में घुमंतु जातियों को, इनको सबको उसमें हम जोड़ेंगे और इनको भी आवास मिल सके, इसकी व्यवस्था करेंगे।
जी।
तो संपूर्ण रूप से जितने ऐसे लोग हैं जो आवासहीन हैं, जिनके पास घर अपना नहीं है, उनको सबको घर कैसे प्राप्त हो, वो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, वो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत कोई छूटने न पाए, उसकी व्यवस्था कर रहे हैं।
मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत।
और तीसरी अंतिम बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जिन लोगों ने सिख सूची में नाम छूट गया, मान लीजिए कि सर्वे हुआ, किसी कारण से छूट गया, ऐसे लोगों को हम फिर से एक बार सर्वे करा रहे हैं।
जी।
भारत सरकार से अनुरोध करूँगा उसके बारे में बाद में सर्वे करा रहे हैं कि उनको भी हम कैसे उसमें जोड़ पाए।
जी।
एक बात सबसे बड़ी बात यह है कि भ्रष्टाचार गरीब आदमी से लोग पैसा ले लेते हैं, कुछ करते हैं, उसकी किस्त आती है तो उसमें कुछ लेते हैं। बड़ी बात तो यह है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने सीधे लाभार्थी के खाते में पैसा भेज रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी गाँव में ऐसी बातें सुनने को कभी-कभी आती हैं। तो उसके लिए हम लोगों ने ग्रामीण संवाद हमारा पोर्टल है, वेबसाइट है, उस पर आप ग्रामीण संवाद को अपने किसी भी मोबाइल पर डालेंगे, गाँव में कहीं कोई आदमी बैठा हो तो गाँव के आदमी स्मार्टफोन पे देख सकते हैं कि हमारे गाँव के किस किस का नाम इस सूची में है।
जी जी।
मेरा कहना केवल आपके माध्यम से इतना है, जिसका नाम सूची में है हंड्रेड परसेंट उसको मकान मिलेगा, चाहे इस साल मिले चाहे अगले साल मिले, जल्दी से जल्दी उसको हम मकान देने का काम करेंगे।
जी।
किसी को किसी से मिलने की जरूरत नहीं है, ना कुछ देने और लेने की जरूरत नहीं है।
जी।
इतनी
मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना शुरुआत की है आपकी सरकार ने।
जी बहुत बड़ी शुरुआत किया है, बहुत बड़ा एक अभियान चला है। आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में कुल उनसठ हजार एक सौ तिरसठ ग्राम पंचायतें हैं पूरे उत्तर प्रदेश में।
जी।
मेरा उत्तर प्रदेश बड़ा है, जैसा कि आपने कहा कि मैक्सिमम लोग गाँव में रहते हैं।
जी। उन्यासी फ़ीसदी लोग गाँव में ही रहते हैं।
हाँ, ऐसा उन्यासी फीसदी कहना अभी थोड़ा सा ज़्यादा होगा, अभी शहरीकरण जिस तरीके से हुआ है, बाकी सब हुआ है, लेकिन अभी तक जो हमारा सर्वे है, जो हमारा अपना आकलन है कि 22-23 करोड़ के उत्तर प्रदेश में लगभग 17 से 18 करोड़ लोग अभी भी गाँव में हैं।
जी। जी।
इन 17-18 करोड़ लोगों को अपने गाँव में जाकर के उनको बरसात के महीने में गाँव से निकल नहीं पाते, चलने के लिए सड़क नहीं, पीने के लिए शुद्ध पानी नहीं है, बिजली नहीं है। ऐसे उत्तर प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी ने सर्वे करा के देखा, बहुत सारे गाँव ऐसे हैं, लगभग 1625 गाँव निकले जहाँ पर आज तक कोई विकास कार्य नहीं हुआ। अब उनको आज़ादी का मायने क्या है, उनको आज तक नहीं पता चल पाया कि मेरा देश आज़ाद होता क्या जानते नहीं।
डेवलपमेंट होता क्या है, विकास होता क्या है, वो जानते ही नहीं है। जी।
मुख्यमंत्री जी ने कहा कि प्राथमिकता के आधार पर जिन गांवों में आज तक विकास की किरण नहीं पहुँची है, उन गांवों को भी हमको विकास के उससे जोड़ना चाहिए और उसके लिए उन्होंने मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास
जी। बिल्कुल तकलीफ़ होती है आज देश को आज़ाद हुए उन्नीस सौ सैंतालीस से अब तक वहाँ पे विकास नहीं पहुँच पाया। ये एक बड़ी बात है, क्यों नहीं पहुँचा इसके कई कारण होंगे, लेकिन पहुँचना चाहिए, ये ज़रूरत है समय की।
नहीं पहुँच, बहुत बड़ी कई कारण छोटे छोटे पूरे हैं, मजरे हैं, टोले हैं। रेवेन्यू विलेज आपके उत्तर प्रदेश में अट्ठानवे लाख अट्ठानवे हजार हैं और इस तरीके से गांव की संख्या बहुत बड़ी है। जो हम लोग गांव में जाते हैं, एक पंचायत है, एक छोटा सा मजरा है, टोला है, दस पंद्रह बीस घर हैं, लेकिन वहां तक जाने के लिए सड़क नहीं है। आदमी बीमार हो जाए तो अस्पताल नहीं पहुंच सकता, पीने के लिए इंडिया मार्का टू नहीं है, पानी नहीं है।
कैसी ज़िंदगी लोग जीते हैं, बिजली का तार नहीं है। तो उनका सर्वे करके मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना के तहत माननीय मुख्यमंत्री जी का निर्देश हुआ कि उन गाँवों में जहाँ तक आज तक विकास का कार्य नहीं हुआ, उनको हम प्राथमिकता पे लें, चरणबद्ध तरीके से उनका विकास कराएँ और जल्दी से जल्दी उनको हम विकास की मुख्य धारा से जोड़ें। इसके लिए हम लोगों ने मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना को लिया। इसमें तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट जोड़ी गई।
जी।
नंबर वन जोड़ा गया कि बॉर्डर के जितने गाँव हैं, बॉर्डर इन द सेंस की अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर हो या राज्य स्तरीय बॉर्डर हो, जस्ट लाइक उत्तर प्रदेश के आठ राज्यों से हमारा उत्तर प्रदेश विभिन्न राज्यों से जुड़ता है जिनका बॉर्डर है।
जुड़ता है। जी।
अब बिहार के बॉर्डर पे आप जाइए, झारखंड जाइए, छत्तीसगढ़ जाइए, मध्य प्रदेश जाइए, राजस्थान जाइए, हरियाणा जाइए, दिल्ली जाइए, एक्स वाई जेड, जब आप बॉर्डर पे जाते हो, आपको उस गाँव में जब उनके गाँव में घुसते हो तो उनकी स्थिति क्या है और हमारी स्थिति क्या है। बॉर्डर के गाँव को अच्छी तरीके से अभी तक विकास से जो अछूते रह गए, जैसे नेपाल बॉर्डर है, अब नेपाल बॉर्डर को कभी देखने जाइए तो आपको लगेगा थारू जनजातियां रहती हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं है, वहां विकास की किरणें नहीं पहुंच पाई, अभी भी गरीबी बहुत है।
जी। थारू।
तो ऐसे गांव को चिन्हित करके हमारी जनजातीय गांव जो है, हमारे बॉर्डर के गांव जो हैं और जो हमारे ऐसे गांव हैं जिनमें आज तक कभी विकास नहीं हुआ, और इसके साथ साथ सेना में हमारे जवान शहीद होते हैं और इतना हमारी कुर्बानी देश के लिए देते हैं, लेकिन उनके घर तक पहुंचने के लिए सड़क नहीं है और कोई प्राविधान नहीं कि हम उनके घर तक कैसे पहुंचे और पहुंचने के लिए तत्काल सड़क कैसे बनाए। गोली खा करके एक जवान शहीद होता है, वो हमारे लिए गर्व और गौरव का विषय है, लेकिन उसका प्राविधान क्या, हम उसको सम्मानित कैसे कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा हम गांव में तोरण द्वार बनाएंगे, उसके नाम से मूर्ति भी लगाएंगे और गौरव पथ का निर्माण करेंगे, यानी उसके घर तक पहुंचने के लिए सड़क का निर्माण करेंगे। तो समग्र ग्राम विकास मुख्यमंत्री जी का जो है वो आदर्श व्यवस्था है और मुख्यमंत्री आवास योजना भी आदर्श हुआ। दोनों को मिलाकर के हम उपेक्षित, वंचित, दलित, शोषित जितने भी मुसहर, बंटाकिया, ऐसे घुमंतु जातियां और प्लस जो देश के लिए, प्रदेश के लिए गर्व और गौरव के विषय हैं, उनको सबको समग्रता के आधार पर जोड़ते हुए हम समग्र मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना के तहत और मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत उनको लाभ देंगे। एक साल के अंदर अभूतपूर्व परिवर्तन करते हुए हम इस स्कीम को लॉन्च करके पूरे उत्तर प्रदेश के लोगों को गौरवान्वित करते हुए उनको सुविधाएं देने का काम शुरू किया।
जी जी बिल्कुल। हम एक और जिक्र करेंगे, जिस तरीके से पुरानी सरकार में कर्मचारियों की कार्य संस्कृति थी, आपको भी सामना करना पड़ा होगा, किस तरीके से बदलाव किया आपने? काम लेना भी एक बड़ी बात होती है,
हाँ, निश्चित रूप से जब मैं मंत्री बना था तो बहुत सारी चुनौतियां मेरे सामने थी और काम करने की इच्छा शक्ति लोगों की समाप्त हो गई थी। लोग काम नहीं करना चाहते हैं, लोग अपने जुआर से अपने स्थान को बनाते थे,
जिसमें अधिकारियों के ट्रांसफरों की भी बात अगर इसमें जोड़ें तो।
हाँ, बहुत बहुत सारी बातें ट्रांसफर के साथ साथ और भी बातें हैं जुआर से लोग करते थे।
मैंने बहुत कठिन परिश्रम करके लोगों को ये समझाने में कामयाब रहा कि अब जुआड़ नहीं चलेगा, जुआड़ का समय समाप्त हो गया है। उसके लिए क्रमशः हमने समीक्षा बैठक किया। पहली बार बीडीओ को बुला के पाँच दिन की ट्रेनिंग मैंने उत्तर प्रदेश में लखनऊ में दिया। एक एक बीडीओ की ट्रेनिंग कराया। पीडी एंड डीडीओ के साथ हम लोगों ने बैठक किया, उनकी समीक्षा किया। सीडीओ बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है। पूरे पूरे दिन पहली बैठक माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ किया, उसके बाद मैंने दो बैठकें किया, समीक्षा किया और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की कि आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये आपका लक्ष्य है और इसको अगर आप पूरा नहीं करते हैं तो इस पर कार्रवाई होगी और जो पूरा करेगा उसको हम सम्मानित करने का काम करेंगे। पहले धीरे में थोड़े दिन लगा हमको काम को तेज करने में, लेकिन जब उन्होंने देखा पारदर्शिता को पूरी तरीके से मेंटेन किया और मंत्री बनने के बाद मैंने जो ट्रांसफर और पोस्टिंग का पिछले साल ही उसकी व्यवस्था बनाई कि अब किसी को यहाँ नहीं आना पड़ेगा। दूसरा मैंने काम किया कि जितना जैसे डीपीसी हमारे यहाँ होती थी, तो अब डीपीसी के लिए जुआड़ नहीं लगाना पड़ेगा। आपके प्रमोशन की डेट आएगी, आप प्रमोट हो जाओगे, स्वाभाविक रूप से आपका डीपीसी हो जाएगा। जितने कर्मचारियों की पेंशन वगैरह बकी थी नहीं मिल पा रही तो उनको सबको व्यवस्थित कराया। मृतक आश्रित जितने थे उनको सबको व्यवस्थित कराया। एक भी काम किसी का पेंडिंग नहीं छोड़ा, सबका प्रमोशन क्रमशः समयबद्ध तरीके से कराना शुरू किया। एक पारदर्शी व्यवस्था बनाई कि अब लखनऊ नहीं आना पड़ेगा, लखनऊ आपके पास आएगा, आपको सब चीजें मिलेंगी, लेकिन इसके एवज में आपको काम करके दिखाना पड़ेगा। और उसका परिणाम रहा कि लोगों ने बहुत अच्छे से काम किया, जिसका परिणाम है कि आज हम भारत में नंबर एक के स्थान पर आए और अब लोगों में काम करने की प्रवृत्ति बनी। और उसी का परिणाम था कि आगे फिर मैंने और योजनाओं को इस साल नए तरीके से, पारदर्शी तरीके से लाने की कोशिश किया, तो अधिकारियों में काम करने की प्रेरणा जागृत हुई। जितने भी हमारे डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं, मैंने पिछले साल ही कोशिश किया था, उसको बनाते बनाते हमको तीन चार महीने लगे, सबकी कुंडली तैयार की। कुंडली इन द सेंस की जब से वो नौकरी में आए और आज तक कितनी जांच हुई, कितना उनका कार्य पद्धति क्या रही, उनका आचरण व्यवहार क्या रहा, उन्होंने अपने कार्य से विभाग को क्या दिया और उनके परफॉर्मेंस बेस पर उनकी सबकी नंबर तय किया।
पूरी उसका बायोडाटा।
नंबर तय करने के बाद ग्रेडिंग बनाया और उनको मैंने कहा कि आप आपके देख लो, अगर आपकी कोई चीज छूट रही है तो आप जुड़वा लो। उनको अवसर भी दिया। देने के बाद ग्रेडिंग बना के मैं यहीं गन्ना संस्थान में सबको एक साथ बुलाया और सामान्य पोस्ट के लोग नहीं है, सीडीओ पोस्ट, जेडीसी की पोस्ट, पीडी की पोस्ट एंड डीडीओ की पोस्ट, जो क्लास वन ऑफिसर हैं, जो बहुत बड़ा पद होता है किसी जिले के लिए, उनको मैंने बुलाया। बुलाने के बाद सबको एक साथ बुला के पूरे इलेक्ट्रॉनिक चैनल और प्रिंट मीडिया को भी बुलाया और उनको बाहर नहीं किया, सबको उसी हाल में बैठा ला। हमारे सारे अधिकारी, प्रमुख सचिव, आयुक्त, विशेष सचिव, सब लोगों को बैठे। बैठने के बाद ग्रेडिंग तय हो गई। ग्रेडिंग तय होने के बाद हमने ब्लैक बोर्ड पर जिले लिख दिए। जो नंबर एक पर था अधिकारी, जिसकी परफॉर्मेंस सबसे टॉप पे थी, सबसे पहली चॉइस उसको मैंने दिया, आप इसमें से चुनो। उसने चुना, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, जिसने जैसे जैसे क्रम आया वो चुनते चले गए।
लोगों ने बहुत सराहना किया। सबकी चॉइस के आधार पर, उनकी परफॉर्मेंस के आधार पर मैंने उनको सबको ट्रांसफ़र किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि सबके सामने किया, मीडिया के सामने किया और प्रदेश भर के अधिकारियों के सामने किया। एक एक को नहीं बुलाया, सबके सामने सबको बैठा ला। दूसरी बात लोगों ने कहा कि आप इस पे ट्रांसफ़र लेटर कब दोगे?
जी।
मैंने पाँच मिनट के अंदर वहीं पर, टाइपराइटर वहीं था, कंप्यूटर वहीं लगा था, मैंने तुरंत टाइप कराया और सबको अपने हाथ से उनको ट्रांसफ़र लेटर वहाँ पर दिया। एक आदर्श ट्रांसफ़र पे ट्रांसपेरेंसी कैसे हो सकती है, भ्रष्टाचार मुक्त ट्रांसफ़र कैसे हो सकता है और एक घंटे में पूरे उत्तर प्रदेश का ट्रांसफ़र कैसे हो सकता है, ये व्यवस्था मैंने लागू किया।
डॉक्टर साहब, हम ज़िक्र करेंगे अब मनरेगा का।
और
मनरेगा को लेकर प्रदेश में, देश प्रदेश में बड़ा हल्ला मचा था पहले। भ्रष्टाचार को लेकर मनरेगा में काफ़ी ज़्यादा अनियमितताएँ देखने को मिली। अब मनरेगा की स्थिति क्या है, कैसे उसे पारदर्शी बनाया जा रहा है?
मनरेगा की चीज़ों में मैंने बहुत सारा परिवर्तन उत्तर प्रदेश में किया है और मुझको बताते हुए खुशी हो रही कि जो मनरेगा भ्रष्टाचार का केंद्र बन गया था, हम उसको अब विकास के केंद्र में परिवर्तित कर दिए हैं। और पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर, भारत के अंदर मनरेगा की जियो टैगिंग, जितनी संपत्तियाँ बन रही हैं, अब तक रिकॉर्ड कुछ नहीं होता था, हम उसकी सबकी जियो टैगिंग कर रहे हैं भारत सरकार की वेबसाइट पर और यहाँ पर। जियो टैगिंग में उत्तर प्रदेश इस समय टॉप पर है। राष्ट्रीय औसत की अपेक्षा हमारा उत्तर प्रदेश बहुत आगे निकल गया। सत्तासी परसेंट संपत्तियों का हम जियो टैगिंग अभी तक करा चुके हैं। दूसरा, मजदूरों की मजदूरी जो थी उसमें भी बहुत घपला होता था। मैंने आधार बेस्ड पेमेंट के लिए 97 परसेंट अभी तक हम जॉब कार्ड धारकों को आधार बेस्ड पेमेंट से जोड़ दिया है। अब दोनों तरीके से जोड़ने के बाद यस यस उसको जोड़ करके और आधार बेस्ड पेमेंट हमने खातों में कराने की व्यवस्था कराई है।
जॉब कार्ड को आधार से जोड़ दिया है पूरी तरीके से।
97 परसेंट आधार बेस्ड पेमेंट को मैंने इस आठ नौ महीने के अंदर उसको जोड़ा। सबसे बड़ी बात थी कि काम आज होता था और मजदूर की मजदूरी दो महीने तीन महीने बाद मिलती थी। एक गरीब आदमी एक सौ पचहत्तर रुपए के लिए कप भटकता रहता था और बहुत सारे उसमें घपले होते थे। मैंने उसको लेट पेमेंट को पूरी तरीके से समाप्त किया और व्यवस्था बनाई कि पंद्रह दिन के अंदर पूरी कार्रवाई पूरी करते हुए उनको पेमेंट मिलना चाहिए। उसमें हमको बहुत बड़ी सफलता प्राप्त हुई। दूसरा, अब हम जहाँ पर काम हो रहा है उसको हम फोटोग्राफी करा के अपलोडिंग कराते हैं। लॉन्गिट्यूड लेटीट्यूड के तहत किसी एक काम को, जो लोग कहते थे कि एक ही तालाब बार बार खुदता है, एक ही सड़क बार बार बनती है, अब आपको अगर एक सड़क की फोटोग्राफ्स लेके कंप्यूटर में आप डालोगे तो आप कहाँ खड़े हो उसका लॉन्गिट्यूड लेटीट्यूड आएगा। दोबारा आप जब वहाँ जाओगे तो आपको फिर वो कंप्यूटर लेगा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी वो फोटो उसमें आ चुकी है। हमने उस पर भी संशोधन किया कि अब किसी भी काम को हम जियो टैगिंग करेंगे, हम उसको फोटोग्राफ से जोड़ेंगे, आधार बेस्ड पेमेंट करेंगे और इसके साथ साथ मजदूरी में जो लेट पेमेंट था उसको समाप्त करेंगे। और इसके सिवा बहुत बड़ी बात है कि मनरेगा से हम काम क्या करेंगे। पहले मनरेगा से केवल मिट्टी फेंकते थे, बाकी कुछ करते थे। अभी हम लोगों ने एक जियो करके पंचायती राज से जोड़ करके कन्वर्जन करना शुरू किया। अब पक्का काम होगा, पक्का काम दिखाई पड़े।
जी।
जैसे मनरेगा से अभी हम लोग आंगनबाड़ी बना रहे हैं, दस हजार इतनी बड़ी संख्या में आंगनबाड़ी केंद्र बना रहे हैं मनरेगा से, जो बन करके बड़ी संख्या में तैयार हो गए हैं। इसी के साथ साथ अब हम तालाबों की खुदाई जो करा रहे हैं, उन तालाबों की खुदाई के लिए भी सिस्टम बना दिया है कि तालाब कैसे खुदेंगे, वृक्षारोपण कैसे होगा, वृक्ष कौन कौन से लगेंगे। पिछली बार मैंने मनरेगा से वृक्ष लगाए, उसमें तय किया कि पीपल लगेगा, पाकड़ लगेगी, बरगद लगेगा, नीम लगेगा, आम लगेगा, जामुन लगेगा, महुआ लगेगा। और मुझको बताते हुए खुशी हो रही कि तालाबों के किनारे के प्लेटफॉर्म और सरकारी भवनों और जहां कहीं भी हम पेड़ लगा रहे हैं, पांच फीट से नीचे का कोई पेड़ नहीं लगेगा, हंड्रेड परसेंट पेड़ सर्वाइव करे और सारे पेड़ ऐसे हों जो सर्वाइवल उनका रेट जो है, रेटिंग जो है वो हंड्रेड परसेंट हो, शत प्रतिशत हो, क्योंकि अभी तक जो पेड़ लगते हैं वो लगाने के बाद पेड़ कहाँ गए पता नहीं चलता।
जी बिल्कुल। हाँ जी।
हमारे सब पेड़ आप देख सकते हैं। तो मनरेगा में एक अंतिम बात बताता हूँ।
जी जी।
अभी हम लोगों ने मनरेगा के तहत पूरे उत्तर प्रदेश में तीन काम बहुत इंपॉर्टेंट लिए हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे आजकल ये छुट्टा जानवरों की एक बहुत बड़ी समस्या हुई है, उसके लिए गौशाला जगह जगह बनाने के लिए मनरेगा से जोड़ा है। दूसरा, वाटर रिचार्जिंग उत्तर प्रदेश के लिए बहुत बड़ी समस्या है कि जलस्तर तेजी के साथ नीचे जा रहा है। मनरेगा से हमने कहा कि जितने कुएं हैं हमारे आपके, अगर आप गांव के रहने वाले तो आपको पता है कि कुआं जो है मुसरा फूटता था, पाताल से कनेक्शन उसका होता था, और वाटर रिचार्जिंग का सबसे अच्छा स्रोत हमारे कुएं होते थे। मैक्सिमम कुएं भट गए, जिसके कारण से अब सीधे डायरेक्ट वाटर रिचार्जिंग।
बिल्कुल, उन कुओं का जिक्र किया है तो उस बुंदेलखंड का भी जिक्र हो जाए जहां पे न जाने कितना पैसा आया था और कहाँ चला गया अंदाजा नहीं मिला, और हमेशा बुंदेलखंड अपनी बदहाल स्थिति में ही नजर आया। उसको आगे वहाँ डेवलपमेंट के विकास कार्य यथास्थिति हो, सही क्रियान्वयन हो, उसके लिए क्या कुछ किया जा रहा है, वहाँ क्या स्थिति है?
आपने बहुत बड़ा प्रश्न उठाया है, मेरा मनरेगा अधूरा रह गया, लेकिन मैं आगे बढ़ता हूं।
जी
बुंदेलखंड की बड़ी चुनौती लोगों की रहती थी। जब मैं मंत्री बना तो उसके एक साल पहले बुंदेलखंड में पानी के लिए ट्रेन का और कितना बड़ा मुसीबत, पीने का पानी बुंदेलखंड को नहीं मिलता था।
बिल्कुल।
मंत्री बनने के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी की प्रेरणा से, उनके आशीर्वाद से हम लोगों ने एक साल के अंदर, आपने कोई ट्रेन दुर्घटना हो गई, हवाई दुर्घटना हो गई, भूकंप आ गया, कोई सुनामी आ गई तो कंट्रोल रूम सुना होगा। पानी के लिए कंट्रोल रूम बनेगा ऐसा किसी ने कल्पना नहीं किया। मंत्री बनने के बाद मैंने पानी के लिए कंट्रोल रूम बनाया, त्रिस्तरीय कंट्रोल रूम बनाया, ब्लॉक लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे, जल निगम एंड रेवेन्यू विभाग दोनों को मिलाकर के कंट्रोल रूम की स्थापना किया। और कंट्रोल रूम टैंकर कितनी देर में कहां से कहां पहुंचेगा उसकी व्यवस्था सुनिश्चित कराई। टैंकर के ड्राइवर कौन चला करके जाएगा उसका नाम और मोबाइल नंबर, अधिकारी का मोबाइल नंबर, सब व्यवस्था करके पूरी तरीके से पानी को व्यवस्थित तरीके से लोगों के पास कैसे पहुंचे। इसी के साथ साथ सैंतालीस दशमलव तिहत्तर करोड़ रुपए का तत्काल प्रावधान करके 4815 इंडिया मार्का टू की रिबोरिंग एंड 1174 नए इंडिया मार्का टू तीन महीने के अंदर लगा करके पानी की व्यवस्था को सुनिश्चित कराया। पाँच सौ इक्यासी पाइप पेयजल परियोजनाएँ टोटल बुंदेलखंड में हैं। पाँच सौ इक्यासी पाइप पेयजल परियोजनाओं में से जितनी योजना के देखेंगे तो 2017 के अनुसार 2000 जब जनगणना हुई थी एक के अनुसार नहीं 2017 के अनुसार हम अगर आप देखेंगे तो कुल इक्यासी लाख पॉपुलेशन है। इक्यासी लाख पॉपुलेशन में हमारे यहाँ एक लाख तिरपन हजार सात सौ छिहत्तर इंडिया मार्का टू लगे हैं बुंदेलखंड में। एक लाख तिरपन हजार सात सौ छिहत्तर इंडिया मार्का टू को अगर आप डिवाइड करोगे तो एक इंडिया मार्का टू के सापेक्ष चौवन से पचपन लोग आते हैं पानी के लिए। एंड पाँच सौ इक्यासी पाइप पेयजल परियोजनाओं के माध्यम से जो आंकड़े कहते हैं उसमें लगभग 30 से 32 लाख लोगों को पानी मिलता है, जबकि हम इन आंकड़ों पर भरोसा नहीं करते हैं जो पाइप पेयजल का है। उसके बावजूद हमने मंत्री बनने के बाद अब तक 17 बार बुंदेलखंड का दौरा किया है मैंने, केवल बुंदेलखंड का, और पानी की व्यवस्था समुचित ढंग से लोगों को प्राप्त हो इसके लिए उनचास परियोजनाएँ थी पाइप पेयजल की जो पिछले 10-12 सालों से बन रही थी और बन नहीं पा रही थी। उसमें से मुझको बताते हुए खुशी हो रही कि 43 परियोजनाओं को मैंने एक साल के अंदर पूरा कर दिया, पूरा करके उनको चला दिया। कभी आप चित्रकूट जाइएगा तो मऊ की परियोजना, बरगढ़ की परियोजना देखिएगा जो 12-13 साल से बन रही थी, करोड़ों रुपए चले गए, परियोजना नहीं बन पाई, उसको आज मैंने चालू करा दिया एक साल के अंदर।
जी।
932 करोड़ रुपए लगा करके उत्तर प्रदेश के अंदर 436 परियोजनाओं को मैंने एक साल के अंदर, जो पिछले 10 साल से योजनाएँ बन के चल रही थी, केवल पैसा जा रहा था, काम नहीं हो पा रहा था, उनको चालू करने का काम हमने एक साल के अंदर किया। गाँव के लोगों को शुद्ध पेयजल मिले, पाइप से पेयजल मिले, जलस्तर ऊँचा हो, कुओं का शुद्धिकरण हो, तालाब खोदे जाएँ, वृक्षारोपण अच्छे ढंग से हो और सोलर पंप के माध्यम से भी लोगों को जगह जगह पानी देने का काम किया। अब की बार भी मैंने बहुत एक अच्छी व्यवस्था किया। माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक जल समूह गठित किया, उसका मैं चेयरमैन हूं कमेटी का, और उसमें हमारे नगर विकास राज्य मंत्री और हमारे सिंचाई राज्य मंत्री औलख जी और गिरीश जी हमारे सहयोगी हैं दोनों लोग।
जी। जी जी।
ऐसा करके मैंने सभी कमिश्नरी में उसकी बैठक किया। बुंदेलखंड जैसी स्थिति ही सोनभद्र की है, मिर्जापुर की है, इलाहाबाद की है, कौशाम्बी की है, फतेहपुर की है, कानपुर की देहात की है, हमारे फिरोजाबाद की है, आगरा की है, मथुरा की है।
वहाँ भी सोलर एनर्जी से जोड़ा।
ये पूरी बेल्ट, यस, ये पूरी बेल्ट उसी में आती है।
जी।
उसका भी हमने समीक्षा करके वहाँ पर भी समुचित पानी की व्यवस्था के लिए आगे बढ़े।
बुंदेलखंड का ज़िक्र हुआ है तो वहाँ की बेरोजगारी की समस्या जानना चाहेंगे। पलायन बड़ी समस्या है बुंदेलखंड की। गाँव के गाँव में युवक बाहर रहते हैं, उनको रोज़गार से जोड़ने के लिए ग्रामीण स्तर पे मनरेगा से जोड़ेंगे या अन्य कोई जो है योजना वहाँ पे आ रही है?
मनरेगा मनरेगा बहुत बड़ी योजना है, उससे जोड़ेंगे।
जी।
नंबर दो, अभी आपने देखा होगा कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी ने जब यहाँ समिट में आए थे तो उन इन्वेस्टर समिट में तो उन्होंने डिफेंस कॉरिडोर बुंदेलखंड को दिया।
इन्वेस्टर समिट जी डिफेंस का
तीसरा, बुंदेलखंड हाईवे माननीय मुख्यमंत्री जी ने दिया। चौथा, एनआरएलएम जो हमारी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है, उसके तहत हम बुंदेलखंड में महिलाओं के उत्थान के लिए विशेष रूप से डेयरी बनाने जा रहे हैं, जो हर महिला को सबको रोजगार प्राप्त हो। बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश सरकार, योगी जी की सरकार की प्राथमिकता में है। हम रोजगार भी देंगे, हम कृषि क्षेत्र में विकास भी करेंगे, हम सड़कों के माध्यम से बुंदेलखंड को समृद्धशाली बनाएँगे, हम नौजवानों के लिए हर तरीके का स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से काम की सृजन करेंगे और इसके साथ साथ स्वाभिमान के साथ बुंदेलखंड जी सके, उसको समुचित शुद्ध पेयजल की व्यवस्था भी कराएँगे। पानी के लिए बुंदेलखंड में लोग कहते हैं कि पीने का पानी नहीं मिलता, इसलिए बच्चों की शादी नहीं होती। इतनी बड़ी प्रॉब्लम है कि आदमी वहाँ शादी करने के लिए नहीं जाता, पानी नहीं है लोगों के पास। हम लोगों ने तय किया है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने निर्देश दिया, हम लोग प्रोजेक्ट उसका तैयार कर रहे हैं। गांव-गांव तक पाइप से पानी हम कैसे पिला सके बुंदेलखंड के लोगों को, हर घर तक पानी कैसे पहुंचा सके, पाइप पेयजल परियोजनाओं जल्दी से हम लोग उस पर भी लगे हुए हैं। अगले एक दो साल के अंदर आपको पता चलेगा कि बुंदेलखंड पूरी तरीके से बदला हुआ नजर आएगा।
फिर से वही समृद्धि बुंदेलखंड को मिल सकेगी।
हम मिल सकेगी जो हमारा बुंदेलखंड बहुत समृद्धशाली है, वहाँ प्रतिभा बहुत है, बहुत अच्छे लोग हैं, कृषि के मामले में भी बहुत अच्छी खेती की जा सकती है, सब कुछ बुंदेलखंड के पास है, जमीन है हमारे पास, खनिज संपदा बुंदेलखंड के अंदर है, सारी चीजें हैं हमारे पास, जो सरफेस वाटर भी है, चारों तरफ से नदियां हैं, नदियों को अभी आपको जानकारी होगी केन बेतवा को जोड़ने का भारत सरकार ने परमिशन दे दिया। अब आप देखिए कि एक साल के अंदर केन बेतवा प्रोजेक्ट हमारा स्वीकृत हो गया बुंदेलखंड के लिए, हजारों करोड़ का प्रोजेक्ट बुंदेलखंड के लिए केन बेतवा प्रोजेक्ट हो गया। दूसरा, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने डिफेंस कॉरिडोर दे दिया, झांसी में भी बैठक करके हम लोग उसकी जल्दी से शुरुआत करने जा रहे हैं। तीसरा, वहां पर डेयरी लगाने के सभी ब्लॉकों में उसकी व्यवस्था कर दी गई। चौथा, पानी की व्यवस्था, पीने की व्यवस्था हम लोग करा रहे हैं। पांचवा, माननीय मुख्यमंत्री जी ने बुंदेलखंड में सभी जिलों को जोड़ने के लिए हाईवे दिल्ली को जोड़ कर दिया।
बिल्कुल।
तो यानी बुंदेलखंड एक साल के अंदर, और सबसे बड़ी बात है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने शुरुआत ही झांसी से किया, बुंदेलखंड से किया, पहली मीटिंग उन्होंने बुंदेलखंड से स्टार्ट किया। तो बुंदेलखंड हमारी प्राथमिकता में है और उसका समुचित और चतुर्दिक विकास होगा, ये हमारी
गाँव में एक बड़ी समस्या होती है सड़कों की, बरसात आने वाली है, क्या लगता है अब जो गड्ढे हैं वो भर पाएँगे?
गांव में खुशहाली कैसे आ सकती है? अगर चलने के लिए सड़क नहीं है तो गांव समृद्धशाली नहीं बन सकता है। उसके लिए उन्होंने योजना बनाई और मुझको बताते हुए खुशी हो रही है कि एक साल के अंदर पिछली साल के तुलना में और इस साल, जब पिछली सरकार थी आज की सरकार, एक हजार नौ सौ उनसठ किलोमीटर सड़क उन्होंने पिछली बार बनाया था, जबकि सर, केंद्र सरकार की योजना है फिर भी नहीं बना पाए थे।
बिल्कुल।
और इस साल 4041 किलोमीटर सड़क हमने एक साल के अंदर बना के दिया है। और सड़क ही नहीं बनाया, सड़क की क्वालिटी को मेंटेन किया। और आपको बताते हुए खुशी हो रही है, उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है जिसको सड़कों में भी बहुत बड़ी अभी सम्मान मिला है। हम लोगों ने सत्रह सौ चौवन किलोमीटर सड़क नई टेक्नोलॉजी से बना रहे हैं, जिसमें प्लास्टिक बेस्ड टेक्नोलॉजी है, कोल्ड मिक्स है, नैनो टेक्नोलॉजी है, जूट टाइल्स टेक्नोलॉजी है। ऐसी टेक्नोलॉजी से हम लोग लगभग 1800 किलोमीटर सड़क बनाने जा रहे हैं, जिसमें से सात सौ छियासी किलोमीटर सड़क हम लोग अभी तक पूरी कर चुके हैं। साढ़े ढाई हजार किलोमीटर सड़क की डिमांड हम लोगों ने अभी किया था, 800 किलोमीटर सड़क फिर हमको मिल गई है।
जी।
हमारे पास अगले साल फिर हम 4000 5000 किलोमीटर सड़क बना करके देंगे। हर गांव को हम पक्की सड़क से कैसे जोड़ सकते हैं, इसकी व्यवस्था
उसमें क्वालिटी कंट्रोल किस तरीके से निगरानी रखेंगे?
तीन तरीके से क्वालिटी कंट्रोल की निगरानी है।
दिक्कत।
स्टेट लेवल क्वालिटी मॉनिटरिंग हमारी कमेटी है। Second number national quality maintain करने के लिए वहां पे मॉनिटरिंग कमेटी बनी हुई है। और नंबर एक पर जो संस्था बनाती है उसके उच्च अधिकारियों के द्वारा हम उसकी मॉनिटरिंग करते हैं। ऐसे ये जो क्वालिटी मॉनिटरिंग कमेटी है वो त्रिस्तरीय है। दूसरा, आपको एक सड़क बनाने में उसकी थिकनेस जो है वो लगभग सत्ताईस, साढ़े सत्ताईस से तीस सेंटीमीटर होती है। उसके तीन चार पैरामीटर्स हैं। हम जब गिट्टी डालते हैं, बोल्डर्स डालते हैं, जिसको जी वन बोलते हैं, तो दस सेंटीमीटर होता है। तो उसके बाद जी टू डालते हैं तो हमारा साढ़े सात सेंटीमीटर का होता है। फिर जी थ्री डालते हैं, वो साढ़े सात सेंटीमीटर, और जब अंतिम कोट करते हैं दो से तीन सेंटीमीटर करते हैं। इस तरीके से करके उसकी थिकनेस के आधार पर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना एक अच्छी सड़क बने, इसकी व्यवस्था किया। जैसे आपने कहा गड्ढा मुक्ति, मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि गड्ढा मुक्त सड़कें करनी है। मुझको बताते हुए खुशी हो रही है कि दस हजार सात सौ छिहत्तर किलोमीटर सड़क जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में गड्ढा युक्त सड़क जिसका मेंटेनेंस ग्राम विकास विभाग करता है। हमारे यहाँ सड़कों में एक प्राविधान है, पांच साल तक जो सड़क बनती है उसका मेंटेनेंस ग्राम विकास विभाग यानी जो कॉन्ट्रैक्टर करता है उसके ऊपर रहता है। उसके बाद वो सड़क हैंडओवर होती है पीडब्ल्यूडी को। तो जो सड़क हमारे पास थी उसका हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत हमने गड्ढा मुक्त करके दिया। और मैंने एक काम और किया, जिन सड़कों को हमने ट्रांसफर कर दिया, हैंडओवर कर दिया, उन सब सड़कों पर अब हमने बोर्ड लगा दिए, ये सड़क इतनी तारीख को पीडब्ल्यूडी के पास चली गई, अब जिम्मेदारी उनकी है, और जो मेरे पास है वो मेरी जिम्मेदारी है, इसलिए हंड्रेड परसेंट हमने गड्ढा।
जी। जो आपके पास सड़कें हैं उनमें क्या कोई ऐसी व्यवस्था है कि एक छोटा गड्ढा होता है वो एक बड़े गड्ढे में तब्दील होने से पहले ही भर लिया जाए तो बेहतर रहता है?
बहुत अच्छी बात कही आपने, मेरे पास हंड्रेड परसेंट इसकी व्यवस्था है।
जी।
हम सड़क जब बनाते हैं तो पांच साल तक उसके संरक्षण रख रखाव की पूरी जिम्मेदारी उस कॉन्ट्रैक्टर की है, उसमें व्यवस्था है। सड़क में गड्ढा होते ही तत्काल उस गड्ढे को पाटना है, साल भर में उसका मेंटेनेंस नहीं करना है, हमेशा करते रहना है। और उसका पैसा हम एडवांस देते हैं, उसका पैसा हम जब हमारी बिड खुलती है, जब हमारा टेंडर होता है तो उसके साथ ही उसका प्राविधान होता है। यानी लगातार अगले पाँच वर्षों तक सड़क का मेंटेनेंस अनवरत जारी रहे, इसकी व्यवस्था हम उसमें करते हैं और इसलिए गड्ढा होने ही नहीं देते।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, हम ज़िक्र करेंगे आजीविका मिशन योजना का और आ, इसके साथ ही गाँव के ग्रामीणों को सामाजिक सुरक्षा मिले वो कौन सी योजनाएँ हैं जिससे आदमी का जीवन स्तर सुधरेगा? ये एक बड़ी चीज़ होती है।
बहुत बड़ी बात है और आजीविका मिशन के तहत उत्तर प्रदेश में जो काम होना चाहिए था पिछली सरकारों में नहीं हुआ। भारत के विभिन्न राज्य बहुत आगे निकल गए। गरीब महिलाओं को जोड़ करके हम समूह बना करके उनके जीवन में हम बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। इकसठ हजार समूह हमने एक साल के अंदर नए समूहों का गठन किया। उत्तर प्रदेश में 200 ब्लॉक ऐसे हैं जिनको हम लोगों ने इंटेंसिव ब्लॉक के तहत उसको लिया है और उन ब्लॉकों के अंदर समूहों का गठन कर रहे हैं। उनके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आ रहा है। काम कैसा हम लोगों ने किया है, अभी जितने स्कूल के ड्रेस होते हैं, सिलाई हो रही बच्चों को देने के लिए, प्राइमरी बच्चों को, वो सब हम अपने समूहों से सिला रहे हैं। एक एक समूह को दस दस पंद्रह पंद्रह हजार रुपए एक एक महिला बहन को मिल रहा है। जितने अस्पताल हैं उसमें जो सीएससी हमारी है, जहां पर खाना बनता है, उस कैंटीन को चलाने के लिए हम अपने सहायता समूह को दे रहे हैं। जितने जेल हैं उसमें समोसा, चाय, पानी जो जाता है उसकी कैंटीन चलाने के लिए हम उनको दे रहे हैं। जितने भी इस तरीके के काम होते हैं उनको सबको दे करके हम लोगों ने अपने समूहों को 10 से पंद्रह हजार रुपए अपने घर का काम करते हुए महिलाएं कैसे करके आगे बढ़ सकती हैं उसकी व्यवस्था।
जी जी। जी। जी, ग्रामीण स्तर पे लोगों को कौशल विकास किस तरीके से करा रहे हैं, ये एक बड़ी चीज़ है कि आदमी ट्रेंड होगा तो रोजी रोटी में उसकी बढ़ोतरी भी होगी।
इसकी ट्रेनिंग के लिए अलग से प्राविधान इसमें किया गया है। हम लोग ट्रेनर लगा के गांव में इसकी व्यवस्था करते हैं। कौशल विकास हमारा दूसरा मंत्रालय इस काम को देखता है, लेकिन जो हमारी ग्राम विकास से जुड़ी हुई महिलाएं हैं, बहनें हैं, उनकी मॉनिटरिंग हम लोग अपने तरफ से कराते हैं। उनको सिलाई सिखाते हैं, उनको कढ़ाई सिखाते हैं। अभी आपने देखा होगा जब आप यहाँ हमारे उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया था, आप उसमें गए होंगे, हम लोगों ने कैसे कैसे काम किए हैं। पहले एक कुम्हार चाक चलाता था हाथ से, अभी हमने एक छोटे से मोटर लगा करके एक उसको चाक बना दिया। एक दिन के अंदर वो हजारों कुल्हड़ और बर्तन बना सकता है, तो उसको ट्रेनिंग देकर के उससे उन्होंने किया।
जी जी।
कई तरीके से कौशल विकास करके हम लोग उनको आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
जी। एक और योजना का हम ज़िक्र करेंगे, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, जो प्रधानमंत्री ने इस, जिसकी शुरुआत की थी, क्या स्थिति उसकी है उस योजना की प्रदेश?
प्रधानमंत्री आदर्श योजना के तहत बहुत सारे सांसद दूसरे दल के लोगों ने उसको चुना ही नहीं।
जी।
हमारे जिसमें जिन लोगों ने चुना उन गांवों का समुचित विकास करने के लिए हम लोगों ने काम किया। उसमें व्यवस्था क्या थी कि उसके लिए कोई फंड नहीं था।
जी।
आदर्श ग्राम योजना के नाम से कोई फंडिंग नहीं हो रही थी। विभिन्न स्कीमों के तहत उन गांवों को प्राथमिकता के आधार पर विकास करने की बातचीत थी।
उसके तहत हम लोगों ने पूरी कोशिश करके उन गाँवों के विकास करने की बात की। प्रधानमंत्री आदर्श योजना के तहत प्रधानमंत्री जी का ये कहना था कि जितने भी सांसद हैं अपने क्षेत्र के गाँव को चुन करके उन गाँवों का समुचित विकास करके एक आदर्श योजना बनाए, लोगों की भागीदारी के अनुसार, लोगों की सहभागिता के अनुसार लोगों को भी ट्रेंड करें, लोगों को भी बताएँ कि हम अपने गाँव को कैसे साफ सुथरा रख सकते हैं, हम अपने गाँव का विकास कैसे कर सकते हैं, हम अपने गाँव के विकास के लिए जितनी योजनाएँ हैं उनको ला करके गाँव को नंबर एक का गाँव कैसे बना सकते हैं। मुख्य उद्देश्य इसका ये था, गाइडलाइंस ये थी। लोगों ने क्या समझा कि आदर्श ग्राम योजना में चुनाव होते ही इसके लिए अलग से फंडिंग आएगी और इसका विकास होगा।
गाइडलाइंस ये थी।
ये मोटो नहीं था। मोटो था प्रधानमंत्री जी का कि गाँव का आदमी जागरूक होकर के विभिन्न स्कीमों को ला करके अपने गाँव को आदर्श गाँव कैसे बना सकते हैं। मेरा गाँव है, मुझको इसको आदर्श बनाना है, इसलिए हम इसको अच्छा कैसे कर सकते हैं। मुख्य रूप से उद्देश्य ये था, लोगों को ट्रेंड करना, जागरूक करना, योजनाओं को लागू कराना, गाँव का विकास कराना, आदर्श स्थिति स्थापित करना।
जी।
उसके लिए प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना बनाई गई थी और उसमें बहुत सारा काम हुआ, लोग जागरूक भी हुए, लेकिन उसको लोगों ने दूसरी भावना से देखी, जिस कारण से उस मानक पे लोगों को उचित नहीं दिखाई।
जी। चलिए चलिए अब हम बात करते हैं स्वच्छता पे आते हैं। स्वच्छता अभियान गाँव में किस तरीके से चल रहा है, शौचालय को लेकर या बाकी स्वच्छता पूरे अभियान की बात करें।
पूरे उत्तर प्रदेश अभी देश के अंदर स्वच्छता में प्रधानमंत्री ने बधाई दिया कि नंबर एक पर रहा। और बहुत बड़ी बात है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने बड़ी आदर्श स्थिति उत्तर प्रदेश में स्थापित किया। अड़तीस लाख शौचालय बन गए उत्तर प्रदेश के अंदर, गरीब लोगों को शौचालय मिल रहे हैं। बहुत सारे जिले ओडीएफ घोषित हो गए हैं। 2018 अक्टूबर तक हम लोग इसको ओडीएफ घोषित करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के लगभग जिलों को। और एक बात बड़ी बात यह है कि स्वच्छता अभियान के तहत हमारा संगठन भी, भारतीय जनता पार्टी भी और सरकार भी मिलकर के गांव-गांव में स्वच्छता अभियान का एक मिशन चलाया। अब गाँव में छिड़काव भी हो रहा है, गाँव में सफाई भी शुरू हुई, जागरूकता अभियान भी चलाया गया है। स्वच्छता अगर होगी तो आदमी स्वस्थ रहेगा। स्वच्छ भारत और स्वस्थ भारत, हर तरीके की स्वच्छता देश के लिए बहुत जरूरी है। और प्रधानमंत्री का जो अभियान है ये अभूतपूर्व है, इसकी जितनी सराहना की जाए उतना कम है। इन्होंने स्वच्छता अभियान के तहत उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने बहुत अभियान चलाया। पिछले सरकार ने उस पर कोई काम नहीं किया था, जिस कारण से कहीं ना कहीं हम थोड़ा पीछे रह गए थे। लेकिन अब माननीय मुख्यमंत्री जी का जोर उस पर बहुत है और इस कारण से हम लोग मिल करके उस स्वच्छता अभियान को आगे बढ़ा रहे हैं। शौचालय भी बन रहे हैं, नालियों की सफाई भी हो रही है, छिड़काव भी हो रहा है। हम लोग सब लोगों को सैनिटरी के तहत चीज़ें भी वितरित कर रहे हैं, गांव-गांव में दे रहे हैं। जेई और एईएस प्रभावित जितने क्षेत्र थे वहां पर सब तरीके की व्यवस्था कैसे समुचित हो सके उसकी भी व्यवस्था सुनिश्चित करा रहे हैं।
जन सहभागिता किस तरीके से आपको दिखती है जब आप गाँव में जाते हैं, देखते हैं स्वच्छता अभियान को लेके?
गाँव का आदमी पूरी तरीके से जन सहयोग करने के लिए तैयार है और गाँव का आदमी बहुत अच्छा है। गाँव के आदमी में विश्वास और विश्वसनीयता पैदा करने की आवश्यकता। अभी चौपाल कार्यक्रम चल रहा है, ग्राम स्वराज काम कार्यक्रम चला है।
जी। ग्राम स्वराज अभियान अभी आपने चलाया, किस तरीके का फीडबैक रहा? आप लोग गाँव में गए,
इतना अच्छा इतना अच्छा फीडबैक रहा कि गाँव के लोगों ने पहली बार महसूस किया कि कोई सरकार के लोग हमारे दरवाजे आए, मंत्री हमारे घर के सामने हमारे गाँव में बैठा है, रात रात भर वहाँ बैठ करके बात।
कौन कौन सी समस्याएँ सबसे ज्यादा आपको सुनने को मिली?
देखिए, सबसे बड़ी समस्या गाँव में जो बहुत बड़ी रहती है वो रेवेन्यू की समस्या रहती है, तहसील की समस्या, थाने की समस्या, इन समस्याएँ रोज की दिनचर्या में जो आने वाली समस्याएँ वो रहती है। उससे लोग प्रतिदिन रूबरू होते हैं तो उनको लगता है कि इसमें थोड़ी सी कुछ और अच्छा हो तो अच्छा रहेगा।
जी।
स्वाभाविक से गाँव में पार्टीबंदी होती है, बाकी सब चीजें होती है, तो वो समस्याएँ दैनिक समस्याएँ होती
बिल्कुल, खासतौर से कब्जों की समस्या सुनने में ज्यादा मिली थी। जिस तरीके से आप लोग गए तो लोग वहां पे जो समस्या लेके रात को आते हैं आपके पास।
मैंने बताया रेवेन्यू से रिलेटेड चीजें रही, कब्जे की रही, लेकिन जो सराहना हुई वो उत्तर प्रदेश सरकार की कई मामलों में, जैसे किसानों का जो कर्जा माफी हुआ, बड़ी सराहना हुई, गन्ना किसानों का भुगतान हुआ, बहुत बड़ी सराहना हुई, गेहूँ की खरीद जिस पारदर्शिता के आधार पर पहली बार हुई, लोगों को अभूतपूर्व लगा।
जी। जी।
पहली बार धान की जो खरीद हुई, लोगों को बहुत अच्छा लगा। तो गाँव के लोग प्रसन्न थे कि पहली बार कोई सरकार है जो पूरी पारदर्शिता के साथ काम कर रही और किसानों को जो मिलना चाहिए वो उनको मिल पा रहा है। तो गाँव में मुख्य रूप से किसानों को उनके उपज का उचित मूल्य मिल जाए।
ग्रामीण विकास में आप किसे मानते हैं? डॉक्टर महेंद्र सिंह क्या चुनौती मानते हैं उनके सामने अब है, उसको दूर करना है?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि गांव का जो माननीय मोदी जी का कहना है स्मार्ट विलेज और ग्रामोदय, इसको अगर हम लोग देखें तो हमको ये लगता है कि अभी भी गांव में जिस तरीके का पैरामीटर्स हैं, जैसा हम लोग चाहते हैं कि वहाँ पर एक अस्पताल भी हो जाए, वहाँ विद्यालय भी हो जाए, पंचायत भवन भी हो जाए, गांव के आदमी को तहसील और कहीं जाना ना पड़े, उसको कोई प्रमाण पत्र लेना है तो वहीं पर उसको उपलब्ध हो जाए, ये सब व्यवस्था कंप्यूटराइज हो जाए, हमारे यहाँ सारा ब्रॉडबैंड से जुड़ जाए, डिजिटल इंडिया हो जाए, बिजली की समुचित व्यवस्था हो जाए, शुद्ध पीने के पानी की व्यवस्था हो जाए, एक समग्र विकास गांव का समुचित तरीके से प्राप्त हो जाए।
डिजिटल इंडिया का जिक्र होता है तो गांव भी हमारे उससे जुड़ेंगे।
इसको करने के लिए मुझको लगता है कि साधन और संसाधन के साथ साथ लोगों में जो जागरूकता होनी चाहिए, जिस तरीके का लोगों का सहयोग होना चाहिए, लोगों की जो इंक्रोचमेंट है उसको हटाने की जो बात होनी चाहिए, कुछ चुनौतियां ऐसी हैं, लेकिन धीरे धीरे करके जब आप विकास कार्य लेकर के जाते हैं तो गाँव स्वतः और स्वाभाविक रूप से सहयोग करने के लिए आगे बढ़ करके आता है। चुनौतियां कुछ भी नहीं है, इच्छा शक्ति होनी चाहिए और जो प्रधानमंत्री जी के और मोदी योगी जी की इच्छा शक्ति है, मैं समझता हूं कि उनके सामने कोई चुनौती नहीं, सब काम को पूरा।
प्रधानमंत्री जी ने डिजिटल इंडिया का सपना देखा, जब तक देश के गांव नहीं जुड़ेंगे उससे तब तक तो ये संभव नहीं है। तो गांव को डिजिटलाइज कैसे किया जाएगा?
आपने देखा होगा कि एक साल के अंदर कितने गांव में केबल पड़ गई।
जी।
कितने गाँव में ब्रॉडबैंड से जोड़ दिया, कितने गाँव को डिजिटाइज कर दिया, अब हर गाँव तक बैठे बैठे आदमी सब कुछ देख पा रहा है। आगे जिस तरीके से प्रधानमंत्री सपना देख रहे हैं वो सपना 100 परसेंट साकार होता हुआ नजर आ रहा है। आप प्रधानमंत्री की कोई भी स्कीम ऐसी नहीं रही जो उन्होंने सोचा हो और उसको धरती पे उतार न दिया हो। गरीबों के लिए आजाद भारत में पहली बार किसी प्रधानमंत्री ने सही सोचा और सही ढंग से नीचे तक उतारा। गरीब का खाता खुलवा देना आसान बात नहीं, बत्तीस करोड़ लोगों का खाता खुल गया। आसान बात नहीं, पांच करोड़ लोगों को गैस का कनेक्शन मिल गया, घर में बैठे बैठे मुफ्त में गैस का कनेक्शन हो गया। आसान बात नहीं कि जिन गाँव में बिजली नहीं थी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय योजना के तहत वहाँ बिजली के तार और खंभे उन्होंने पहुंचा दिए। तो मामूली बात नहीं है, उनकी हर योजना को गांव तक पहुंचाने का उन्होंने काम किया और उनका लक्ष्य जो है वो गांव को दृष्टि में और गरीब को दृष्टि में करके बनाए हुए हैं। और इसी का परिणाम है कि मोदी जी का जो जादू चल रहा है, हर गरीब के मन में उनके प्रति श्रद्धा और भाव बना हुआ है, क्योंकि गरीब ही उनके लिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जो अंत्योदय था, जो मिशन था, उसको साक्षात्कार साकार करने का जो बीड़ा उठाया है मोदी जी ने, योगी जी ने, वो धरती पर धरातल पर दिखाई पड़ रहा है। और मैं समझता हूं इतनी बड़ी इच्छा शक्ति और इतनी बड़ी संकल्प शक्ति का दूसरा कोई व्यक्ति हो ही नहीं सकता है।
अंत्योदय पर बैठा आदमी सबसे कमजोर होता है। उस कमजोर आदमी को किसी मुश्किल का सामना न करना पड़े, भ्रष्टाचार का सामना न करना पड़े, योजनाएं उस तक पहुंचे, इसके लिए डॉक्टर महेंद्र सिंह क्या कहेंगे कि अब उसको शिकायत आने वाले समय में नहीं मिलेगी?
हंड्रेड परसेंट नहीं मिलेगी। और ये मोदी जी और योगी जी का भारत है, उसमें शिकायत नहीं आएगा और शिकायत आएगी तो जिसकी शिकायत आएगी उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट कार्रवाई होगी, वो बचेगा नहीं। दूसरी बात, मोदी जी ने ऐसे पैरामीटर्स स्थापित किए हैं जहां पर शिकायत की गुंजाइश नहीं। अब तो गरीब का पैसा गरीब के खाते में जा रहा है, अब तो पेंशन विकलांग और वृद्धा और विधवा उसके खाते में जा रही है, अब तो घर का पैसा उसके खाते में जा रहा है। इसलिए कोई बिचौलिया अगर कोई गड़बड़ी करने की कोशिश करेगा तो उसकी खैर नहीं है और कम से कम मोदी जी और योगी जी के सरकार में तो ये असंभव है।
डॉक्टर साहब एक और जिक्र करेंगे, अब चूंकि हासिल है और इस बार कैसे देखते हैं इस चुनाव को?
स्थितियां बहुत अच्छी हैं और कैराना भी जीतेंगे, नूरपुर भी जीतेंगे। बहुत अच्छा प्रबंधन है, व्यवस्था है और सरकार की उपलब्धियां लोगों के मन में घर कर गई हैं। और जिस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन उत्तर प्रदेश में अच्छी हुई है और लोगों को लगता है कि मोदी जी और योगी जी मिलकर के उत्तर प्रदेश को नंबर एक का राज्य बनाएंगे। सभी हर स्कीम जो है हमारी टॉप लेवल पर उत्तर प्रदेश।
फूलपुर और गोरखपुर वाली स्थिति दोबारा तो नहीं आएगी?
नहीं नहीं, नूरपुर और कैराना दोनों सीटें हम लोग जीतेंगे, भारी मतों से जीतेंगे।
जी जी बिल्कुल, आपने हमारे साथ इतना समय दिया, इसके लिए आपका आभार। तो बिल्कुल ये थे डॉक्टर महेंद्र सिंह, जिन्होंने बेबाकी से हर सवाल का जवाब दिया और बताया कि किस तरीके से भारत प्रदेश के ग्रामीण इलाकों का विकास किया जाएगा। आज हमारे पास समय इतना ही था। आपका आभार चर्चा में भाग लेने के लिए।
बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद,
तो फिर मिलेंगे किसी अन्य कार्यक्रम में। आज कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।
नमस्कार।